जाईका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं चिकन चीज बोल्स की रेसिपी परफेक्ट मेजरमेंट के साथ बहुत ही बढ़िया चीज बोल्स बनकर तयार होंगे और इसकी रेसिपी बहुत ही आसान है तो चलिए सुरू करते हैं चीकन चीज बोल्स बनाने के लिए हमने ठाई 100 ग्राम बोल्नेश चीकन लिया और चीकन को छोटे-छोटे क्यूब्स में काटकर mix-y जार में पीष कर हमने इसका कीमा बना लियाय है तो चीकन को mix-y जार में पीस ते वक्त हमने इसमें दो छोटी हरी मिश भी एट की थी यानि कि हमें कीमे के साथ हरी मिश भी ग्राइंड कर लेनी है और इस टेश पर हम इसमें एट करेंगे दो टेबल स्पून ब्रेट क्रम्स आप ब्रेट क्रम्स की जगा दो ब्रेट को पीस कर भी एट कर सकते हैं और अब हम इसमें एट कर देंगे 3 टेबल स्पून बारिक कटा हुआ हरा धनिया और एक मेडियम साइज की बारिक कटी हुई प्याज आप यहाँ पर प्यास को कदुकस भी कर सकते हैं लेकिन हाथ से निचोड कर पहले प्यास का सारा पानी निकाल देंगे फिर हम इसे कीमे में एट करेंगे और अब हम इसमें एट करेंगे स्वाद अनुसा नमक हमने हाफ टी स्पून नमक लिया है और एट करेंगे एक चोथा टी स्पून काली मिर्श पाउडर हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स और हाफ टी स्पून ओरेगेनो और इसी के साथ हम इसमें एट कर देना है एक टीस्पून अद्रक और लहसुन का पेश्ट और एट करेंगे दो टेबल स्पून तेल अब इन सारी छीजों को अच्छे से मिला लेंगे तो वो सारी चीज़ें हमने अच्छे से मिला ली है अब हम हाथों को तेल से ग्रीज करेंगे और इसमें से थोड़ा सा portion लेकर इस तरह से हमें इसके bowl बना लेने हैं कीमे को हथेली पर फेला लेंगे और इसके center में हमें रखना है cheese cube हमने process cheese लिया है आप Mozilla Cheese का इस्तेमाल भी कर सकते हैं एक चीज के Cube को हमने इस तरह के चोटी साइस के चार पोर्शन में डिवाइड कर लिया अब चीज क्यूब को कवर करके इसे इस तरह से हमें बोल का सेप दे देना है तो बाकी के कीमे में से इसे तरह हमें सारे मीडियम साइस के चीस बोल्स बना कर तयार कर लेने हैं तो इतने कीमे में से तकरीबन 10 बोल्स बन कर तयार हो जाएंगे क्योंकि हम medium size के बोल्स बना रहे हैं अगर आप चाहें तो छोटी size के बोल्स भी बना सकते हैं अब बोल्स पर coat करने के लिए हमने यहाँ पर लिया है मेदा दो अंडे लिये हैं और इसी के साथ लिये हैं bread crumbs यह homemade bread crumbs है अगर आपके पास अवेलेबल ना हो तो इसे घर पर कैसे बनाए इसकी वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी या फिर इस वीडियो के description में भी आपको इसकी वीडियो मिल जाएगी अब हमने जो अंडे लिये हैं इसमें हमें एट कर देना है दो चुटकी नमक और अंडों को हम अच्छे से फेट लेंगे तो अब हमें एक एक करके सारे बोल्स पर पहले मेदा कोट कर लेना है मेदे की कोटिंग एपलाई करने के बाद हम इसे डीप करेंगे अंडे में और फिर हम इस पर कोट करेंगे ब्रेट क्रम्स और सेम प्रोसेस को फोलो करते हुए हमने सारी बोल्स पर इन तीनों चीजों की कोटिंग अच्छे से एपलाई कर लेनी है फिर हम इनको fry करेंगे अब हमने तेल अच्छे से गरम कर लिया है और एक एक करके हमें इसमें बोल्स एट करते रहना है इन बोल्स को fry करते वक्त हमें गेस की फ्लेम को low to medium रखना है low to medium फ्लेम पर एक तरफ से fry करने के बाद जब ये golden brown होने लगेंगे तब हमें इनकी sides को change कर देना है और दूसरी तरफ से भी हमें इनको इसी तरह golden brown और crisp होने तक fry कर लेना है तो जब ये fry हो जाएंगे हम इनको तेल में से निकाल लेंगे और बाकी के बोल्स को इसी तरह fry करेंगे तो इस तरह simple सी recipe के साथ बहुत ही बढ़िया और cheesy cheese बोल्स बनकर तयार हुए है वीडियो पसंद आई हो तो like, share और comment करें और इसी ही आसान recipes के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं फिर मिलेंगे जाएका इंडिया का YouTube चैनल पर एक नई recipe के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई